हमने पब्लिक टॉयलेट यूज कर लिया था तो हमें यूरिन इन्फेक्शन हो गया। तो जितना आपका वेट बढ़ता जाएगा उतना आपका Breast Cancer के चांस बढ़ते जाएंगे।
कि कल मुझे भी Breast Cancer ना हो जाए।
कॉन्डम वगैरह अगर आपका पार्टनर यूज कर ले वो ज्यादा बेटर है। आप जब हस्बैंड वाइफ कांटेक्ट में आए तो आपको ब्लीडिंग हो गई।
20 मिनट से ज़्यादा अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करानी चाहिए, ऐसा भी
जब तो गाय को बछड़ा होता है तो गाय की तो पूरी देखभाल की जाती है, और जब माँ को बच्चा होता है तो उसको सब परहेज शुरू कर दिए जाते हैं।
गलत तरीके से ब्रेस्ट फीडिंग कराना ये भी Breast Cancer का कारण हो सकता है।
तो आपको चावल, आलू, समोसे, पकौड़े, मोमो, बर्गर ये कुछ नहीं खाना है, क्योंकि
शादी के बाद ये मोटी हो गई, ये कारण हो सकता है। शादी के बाद ये पतली हो गई, ये कारण हो सकता है। नॉर्मल डिलीवरी वर्सेस ऑपरेशन वाली डिलीवरी। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना हिमांशु ठाकुर और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल UT news network. दोस्तों, आज कार में सरकार का एक नया एपिसोड है और जैसा कि आप जानते ही हैं कि बीते कुछ समय से कार में सरकार के एपिसोड्स जो हैं वो पॉलिटिकल इंटरव्यूज़ को थोड़ा कम और प्रोफेशनल इंटरव्यूज़ को थोड़ा ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। ऐसे में इसी कड़ी में आज हमारे साथ मौजूद हैं काशीपुर की प्रख्यात Gynecologist Doctor Navpreet Kaur Sahota ji. Gynecologist का जो काम होता है वो महिलाओं से जुड़ी तमाम समस्याओं के समाधान का होता है। अब ऐसे में कई सारे ऐसे प्रश्न हैं जो मुझे पब्लिक ने भेजे हैं, कुछ मैंने खुद भी रिसर्च करके प्रिपेयर किए हैं। उन सभी सवालों के जवाब लेने का प्रयास हम डॉक्टर नवप्रीत कौर सहोता से करेंगे। तो आइए सबसे पहले डॉक्टर नवप्रीत का स्वागत करते हैं और बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं। डॉक्टर साहब, सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका, कैसे हैं आप?
बहुत बहुत धन्यवाद हिमांशु जी, बहुत अच्छी हूँ मैं और बहुत अच्छा लगा कि हमें भी मौका मिला एटलीस्ट आपके माध्यम से हम किसी की कोई 1% भी अगर हेल्प कर पाएँ तो।
बात बहुत सारी होगी, लेकिन सबसे पहले मैं ये चाहूँगा कि डॉक्टर नवप्रीत कौर सहोता खुद से अपने बारे में पब्लिक को बताएं कि आखिर डॉक्टर नवप्रीत कौर सहोता का अब तक का ये सफ़र किस तरीके का रहा, कहाँ से शुरुआत हुई।
जी मैं एक्चुअली पंजाब के एक बहुत ही छोटे टाउन तरन तारन से हूँ और मेरे पेरेंट्स उनका शुरू से ही ये सपना था, क्योंकि हमारे एरिया में जो मैटरनल मोर्टेलिटी है, प्रसव के दौरान या प्रसव के बाद की जो डेथ का रेट है वो बहुत ज़्यादा है हमारा एरिया में। तो मेरे पेरेंट्स का शुरू से ये सपना था कि मैं Gynecologist ही बनूँ।
जी।
इस सफ़र को शुरू किया मैंने अमृतसर से अपनी MBBS करके और उसके बाद मैंने अपनी PG Bangalore से करी है। एंड इसमें बहुत ज़्यादा सपोर्टिव रोल रहा मेरे हस्बैंड डॉक्टर रवि सहोता का एंड मेरे इन लॉज का। एंड फाइनली मैं आज आपके सामने हूँ।
आज के टाइम में महिलाओं या लड़कियों के साथ होने वाली जो सबसे बड़ी गंभीर और आम समस्या है वो आपकी नज़र में क्या है? क्योंकि
इस टाइम पे जो देखिए जो महिलाओं की समस्याएं हैं उसे अगर हम अलग अलग एज ग्रुप में डिवाइड कर ले, सपोज करो हम प्यूबर्टल एज ग्रुप माने, प्यूबर्टल एज ग्रुप होता है 12 से 16 साल के बच्चे, उनमें सबसे ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है पीरियड्स की प्रॉब्लम। उन्हें जहाँ तो शुरू शुरू होते हैं इस टाइम पे पीरियड, जहाँ तो 10-10 20-20 दिन में हो जाते हैं या फिर 2-2 3-3 महीने नहीं होते हैं। तो इन महिलाओं को, इन बच्चियों को, इनकी पेरेंट्स को मैं ये सलाह दूंगी कि जो बच्चे का ब्रेन है उसमें हाइपोथैलेमो पिट्यूटरी एक्सिस होता है जो पीरियड्स को रेगुलेट करता है।
वो मैच्योर होने में 2 से 3 साल लगते हैं। तो अगर आपके बच्चों को शुरुआती पीरियड, शुरुआती जो शुरू हुए हैं उसमें अगर 2-3 साल में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो उसके लिए बच्चों को बहुत ज़्यादा दवाइयों से ना ला दें, क्योंकि ये ब्रेन को मैच्योर होने में 2-3 साल लगने हैं, 2-3 साल तक ये प्रॉब्लम रहनी है। ठीक है, अगर तो लग रहा है कि बच्चे को हर 10 दिन में पीरियड आ रहे हैं तो डेफिनेटली Gynecologist को कांटेक्ट करके ब्लीडिंग रोकने की दवाइयाँ या खून बढ़ाने की दवाइयाँ दी जा सकती हैं, पर हार्मोन से लेदन ना किया जाए, क्योंकि ये टाइम के साथ चीज़ें इंप्रूव हो जाती हैं। दूसरी बच्चों में प्रॉब्लम आती है वाइट डिस्चार्ज की एंड यूरिन की इन्फेक्शन की। इस टाइम के जो बच्चे होते हैं वो पढ़ाई में व्यस्त होते हैं, उन्हें ये होता है जी हम ज़्यादा से ज़्यादा खेल लें, पढ़ाई कर लें और यूरिन ना जाए। तो जब आपको लग रहा है कि आपके बच्चे को बार बार यूरिन का इन्फेक्शन हो रहा है तो आपको ये ध्यान देना है कि बच्चा प्रॉपर हर 1.5-2 घंटे में बच्चे को रिमाइंड कराओ कि जाओ वॉशरूम जाके आओ, ताकि वो अपनी जो इग्नोर कर रहा है यूरिन को उसे ना करके वो यूरिन पास करने जाए। वाइट डिस्चार्ज के लिए भी अगर आप बच्चों को पर्सनल हाइजीन शुरू से ही सिखाओगे कि आपको वॉशरूम जाके वजाइना को धो के अच्छे से और उसको क्लीन रखना है, ड्राई रखना है, तो उससे बच्चों को आगे इन्फेक्शन के चांस कम रहेंगे। अब अगर हम आते हैं दूसरे age group, reproductive age group 18 से 40 साल, उनमें भी यही, जहाँ तो उन्हें बच्चा नहीं हो रहा है, जहाँ पीरियड की प्रॉब्लम है, या वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम है, या ज़्यादातर यूरिन की इन्फेक्शन है। अगर किसी महिला को बार बार यूरिन का इन्फेक्शन हो रहा है तो उन्हें अपना कल्चर ज़रूर कराना चाहिए। एंटीबायोटिक घर से खा के डॉक्टर के पास नहीं आना कि ये हमने खा लिए अब हमें ट्रीट कर दो, क्योंकि जब आप एंटीबायोटिक खा लेते हो तो आपका यूरिन रूटीन में या कल्चर में कुछ नहीं आना है। तो आप प्रॉपर जब आपको शुरू हुआ है इन्फेक्शन तभी डॉक्टर के पास आके कल्चर करवाएं और फिर उसके अकॉर्डिंग दवाई लें। पीरियड की प्रॉब्लम है तो पीरियड से संबंधित आप एक बार अगर आपको लग रहा है कि पीरियड नहीं हो रहे तो आप अपना हेल्थ की तरफ ध्यान दे के अल्ट्रासाउंड करा के कहीं PCOD ऐसी कोई चीज़ तो नहीं है उसे डायग्नोज करा के उसका प्रॉपर इलाज कराएं। अब आते हैं हम थर्ड एज ग्रुप पेरीमेनोपॉजल। जब आपको लग रहा है कि अब आपके पीरियड्स बंद होने वाली सिचुएशन है, जैसे शुरुआती सिचुएशन है ऐसे ही लास्ट वाली सिचुएशन है, इसमें भी कभी पीरियड आपको 10-10 दिन में होंगे और कभी 2-2 साल महीने तक नहीं होंगे। ऐसे में एक बेसलाइन स्कैन ज़रूर कराएं जिससे आपको ये पता चल पाए कि अंदर कोई कैंसर या कोई रसौली जैसी दिक्कत नहीं है। और इस टाइम पे अपना पैप स्मीयर ज़रूर कराएं। अगर ऐसी कोई परेशानी नहीं है तो पेरीमेनोपॉजल पीरियड जो है वो स्मूथली कट जाएगा। अब नेक्स्ट अगर आता है पोस्ट मेनोपॉजल, मतलब चौथा फेज़ है जब हमारे पीरियड्स बंद हो गए हैं। जब लगातार आपको 1 साल तक पीरियड ना आए तो उसे हम मेनोपॉज कहते हैं। अगर उसके बाद कभी भी धब्बा भी आ जाए हल्का सा खून का, या फिर आपको बदबूदार पानी आए, तो आपको उसे इग्नोर नहीं करना है। जो माँ हमें बचपन में सोते सोते भी 10 बार उठ के देखती है, जब वो इस एज में आती है तो ये सबसे निगलेक्टेड एज ग्रुप है पोस्ट मेनोपॉजल।
बच्चे जो हैं वो बड़े हो गए, अब उनके अपने बच्चे हो गए हैं, वो उनमें व्यस्त हो गए हैं, तो माँ की सारी चीज़ों को निगलेक्ट किया जाता है। पर ये एज ग्रुप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव एज ग्रुप है। मेरे पास अभी आज ही एक मरीज़ आई थी, उसको कुछ प्रॉब्लम थी तो उसने यहाँ लोकली कोई दवाई ले ली, बच्चों ने भी ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, आज वो एडवांस कैंसर के साथ डायग्नोज हुई है। सो इस एज ग्रुप में क्योंकि कैंसर्स का रिस्क ज़्यादा होता है तो प्लीज़ इस एज ग्रुप को बिल्कुल एंड तक एक्सटेंड मत कीजिए कि जब बीमारी बहुत ही बढ़ जाए तब पहुँचे। इस एज ग्रुप को भी उतनी ही तवज्जो दीजिए जितनी आप अपने बच्चों को देते हैं।
Breast Cancer के बारे में मैं आजकल बहुत ज़्यादा सुन रहा हूँ, लड़कियाँ हों महिलाएं हों, बहुत ज़्यादा इस परेशानी से, इस समस्या से परेशान हैं। कुछ तो इस वजह से परेशान हैं क्योंकि वो Breast Cancer से पीड़ित हैं, और कुछ जो पीड़ित नहीं है वो इस वजह से परेशान है कि भाई कल मुझे भी Breast Cancer ना हो जाए। आखिर ये क्या समस्या है, Breast Cancer क्यों हो रही है और आखिर इसका समाधान, इससे बचाव कैसे किया जा सकता है?
Breast Cancer के बारे में हिमांशु मैं 2-3 चीज़ें आज बहुत ज़्यादा स्ट्रेस से बताऊंगी। पहली चीज़ ये है कि जो Breast Cancer है ये दो कारण इसके मेन हैं। एक है जेनेटिक, कि आपकी मौसी, बुआ, मम्मी, नानी, दादी किसी को था तो आपको हो गया। उसके लिए कुछ जीन्स होती हैं BRCA1 BRCA2, वो रिस्पॉन्सिबल होती हैं, जिसको आपको अगर आपको लगता है कि आपकी फैमिली में किसी को कैंसर है तो आपको ईयरली स्क्रीनिंग करानी चाहिए। और अगर आपको लग रहा है कि फैमिली में 2 मेंबर्स को हो गई है तो अपना जेनेटिक मैपिंग भी करा लेनी चाहिए कि कहीं हमारे अंदर वो जीन तो नहीं है। जैसे हमने सुना होगा आपने, हॉलीवुड अभिनेत्री थी एंजेलिना जॉली, उन्होंने अपने दोनों ब्रेस्ट रिमूव करा दिए क्योंकि उनके अंदर वो जीन पाई गई थी और उनकी फैमिली में हिस्ट्री थी Breast Cancer की। तो अगर हमारे हिंदुस्तान में भी इतनी जागरूकता होनी चाहिए ये कि भाई अगर हमारी फैमिली में अगर किसी को है तो हम प्रॉपर अपना ईयरली उसका प्रोफिलैक्टिक अल्ट्रासाउंड या कोई स्कैनिंग कराएं या फिर अपनी मैपिंग करा लें। दूसरा, इसका जो Breast Cancer है उसके बारे में आज एक चीज़ बता रही हूँ कि ये एक ईस्ट्रोजन डिपेंडेंट ट्यूमर है। ईस्ट्रोजन डिपेंडेंट होता है, ईस्ट्रोजन हमारी बॉडी के अंदर एक हार्मोन है, नॉर्मली ये ओवरीज बनाती हैं, पर जो लोग मोटे होते हैं उनका फैट भी ईस्ट्रोजन में कन्वर्ट होता है। तो जितना आपका वेट बढ़ता जाएगा उतना आपका Breast Cancer के चांस बढ़ते जाएंगे। सो सिर्फ ऐसा नहीं कि जिसको Breast Cancer नहीं है उसे ही वेट लूज करना है। अगर सपोज आपको Breast Cancer हो गया है, आपकी सर्जरी भी हो गई है, फिर भी जो आपका वेट है, अगर आप अपना वेट और लूज कर लेंगे तो आपको रिकरेंस नहीं होगा, दोबारा कैंसर नहीं होगा। और अगर आपकी फैमिली में कोई Breast Cancer का रोगी है तो आपको और ज़्यादा इसका ध्यान रखना है कि अगर आपका वेट अपने लिमिट में रहेगा तो आपको Breast Cancer, चाहे आपका जेनेटिक भी वो है इन्वॉल्वमेंट, जीन्स हैं, पर फिर भी अगर आप अपना वेट कंट्रोल में रखेंगे तो चांस हल्के से थोड़े कम हो जाएंगे। अब इसको कैसे मेंटेन करना है इसके बारे में तो हम हर रोज़ बातें कर ही रहे हैं। एक्सरसाइज करो, डाइट में प्रोसेस्ड फूड, ये कार्बोहाइड्रेट्स, मीठा ये मत लो, तो ये सब चीज़ों की तरफ हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। मैं बार बार ये कह रही हूँ कि जो Breast Cancer के लोग हैं उन्हें भी वेट लूज़ करना है, और जो नॉर्मल लोग हैं जो बचना चाहते हैं Breast Cancer से उन्हें भी अपना वेट मेंटेन रखना है, क्योंकि ये ईस्ट्रोजन डिपेंडेंट ट्यूमर होने के कारण जितना आप वेट बढ़ाते जाओगे उतना ज़्यादा आपके चांस बढ़ते जाएंगे कैंसर के।
इसके बाद बात आती है Cervical cancer की। इसके बारे में भी मैं उतना ही सुनता हूँ और उतनी ही चिंता लोगों में देखता हूँ जितनी Breast Cancer को लेकर के। इसके अभी कंसेप्ट जो है अगर क्लियर हो जाए तो ज़्यादा बेहतर।
जी, पहले तो Cervical cancer क्या है? नॉर्मली तो हमारे पास लोगों को लगता है कि यहाँ पे भी सर्वाइकल कुछ है तो ये वही कैंसर है।
जी वही है।
यही नहीं, ये वो वाला कैंसर नहीं है। सर्विक्स बच्चेदानी के मुंह को कहते हैं और उसके कैंसर को Cervical cancer कहते हैं। हमारे लिए सबसे अच्छी चीज़ जो Cervical cancer में निकल के ये आई है कि ये इकलौती ऐसी कैंसर है जिसे इंजेक्शन से प्रिवेंट किया जा सकता है। कि अगर आप वो वैक्सीनेशन ले लोगे, आप बहुत सुन रहे होगे हाइप आजकल सर्वाइकल वैक्सीन, कैंसर वैक्सीन की, अगर वो आप वैक्सीनेशन ले लोगे सही टाइम पे तो आपको कैंसर के चांस काफ़ी कम हो जाएंगे। एक तो हो गया बचाव, दूसरा अर्ली डायग्नोसिस क्या है। जो सर्विक्स है ये बच्चेदानी का मुंह है, ये हमारी बॉडी के बहुत अंदर है, तो इसकी सबसे इस कैंसर की प्रॉब्लम ये है कि ये बहुत लेट स्टेज में पता चलता है, जब बहुत एडवांस हो जाता है तब पता चलता है। तो इसलिए सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि इसके बारे में जल्दी पता कराया जाए। इसके लिए एक पैप स्मीयर नाम का टेस्ट आता है, जो मैं बता सकती हूँ कि 80% हमारी जैसी Gynecologist भी नहीं कराती हैं, पर वो कराना चाहिए। वो ईयरली टेस्ट होता है, अगर आप वो कराओगे तो आपको जल्दी पता चल जाएगा कि कहीं आप ऐसे रोग से पीड़ित तो नहीं हो। और इसकी अर्ली डायग्नोसिस ही इसका मतलब वो इलाज का वो है कि अगर आपने जल्दी स्टेज में पता चल गया it is totally curable. तो सबसे पहले चीज़ वैक्सीन एंड दूसरी चीज़ is pipe smear. ये दोनों चीज़ें बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगर सपोज करो कि अब हमें कैसे पता चले कि हमें Cervical cancer हो गया है, हमने ना तो पैप स्मीयर कराया ना हमने वैक्सीनेशन ली, तो जो कुछ कुछ इसके लक्षण हैं वो ये है कि जैसे सपोज करो आपको नॉर्मल टाइम पे पीरियड तो आ रहे हैं, बीच बीच में स्पॉटिंग हो रही है, या फिर आप जब हस्बैंड वाइफ कांटेक्ट में आए तो आपको ब्लीडिंग हो गई, या फिर आपको एक्सेस ब्लीडिंग हो रही है पीरियड के टाइम में, ऐसे में आपको पैप स्मीयर करा के और Gynecologist को चेकअप ज़रूर करा लेना चाहिए, कहीं हमें ऐसी कोई दिक्कत तो नहीं है।
ब्रेस्ट फीडिंग को लेकर के मैंने कई बार सुना भी है, मैंने रिसर्चेस भी किए हैं, तो बहुत सारे मिथ्स मैं सुनता हूँ और पढ़े भी हैं मैंने। उनमें एक मिथ ये भी है कि फीमेल ब्रेस्ट की बाईं साइड में बेबी के लिए फूड होता है और दाईं साइड में पानी होता है। इसका क्या कंसेप्ट है, ऐसा होता है कुछ?
<laughs> ये मैंने भी मतलब पहली बार ही सुना है, ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। जो Breast Milk है ये हमारी बॉडी ब्रेन में एक हार्मोन होता है प्रोलैक्टिन, उसके रिलीज होने से होता है। दोनों साइड में सेम ग्लैंड है तो सेम ही तरह का दूध बनता है। ऐसा नहीं है कि एक साइड में कुछ और दूसरी साइड में कुछ। ये मिथ है, ये मिथ है।
20 मिनट से ज़्यादा अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करानी चाहिए, ऐसा भी है?
ये तो मैं क्या कहूँ, एक्चुअली क्या होता है, पहले इसके बारे में हमें थोड़ा सा फिजियोलॉजी समझनी पड़ेगी। फिजियोलॉजी ये है कि जो Breast Milk है जो शुरू के 5 से 7 मिनट में रिलीज होता है उसे हम फोर मिल्क कहते हैं, जिसमें पानी और शुगर ज़्यादा है। जो बाद में दूध रिलीज होता है उसमें प्रोटीन और फैट ज़्यादा, उसे हम हाइंड मिल्क कहते हैं। अगर आप सोचो आपने सिर्फ 5-7 मिनट के लिए बच्चे को दूध पिलाया तो आपके बच्चे के अंदर सिर्फ शुगर और पानी गया है, उससे उसकी प्यास मिट रही है पर उसकी ग्रोथ नहीं होगी। इसलिए आपको कम से कम हाफ एन आवर के लिए एक साइड से दूध पिलाना है। अगर आपने 5 मिनट इधर पिला लिया, 5 इधर पिला लिया, तो दोनों साइड का 4 मिल गया है बच्चे को। उससे सिर्फ बच्चे का पेट भर रहा है, बच्चे को जो बच्चे की ग्रोथ के लिए उसे न्यूट्रिएंट्स चाहिए वो नहीं मिलेंगे। सो जब आप एक साइड से 15 से 20 मिनट के लिए फीड कराएंगे तो मैं कह सकती हूँ कि आपने 20 से 25 मिनट तक कि आपने बच्चे को फोर मिल्क भी दिया है और हाइंड मिल्क जो न्यूट्रिशियस है वो भी दूध बच्चे को पिलाया है।
जी।
तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि 20 मिनट से ज़्यादा पे 20 मिनट से ज़्यादा ही पिलाना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि उसे 20 मिनट से ज़्यादा पिलाने से कोई परेशानी पड़ जाएगी। जब तो गाय को बछड़ा होता है तो गाय की तो पूरी देखभाल की जाती है कि इसे सब अच्छा अच्छा खिलाओ, इसका भी बछड़ा हुआ है, हमें इसको अच्छी डाइट देनी है। और जब माँ को बच्चा होता है तो उसको सब परहेज शुरू कर दिए जाते हैं, तुम सिर्फ मूंग की दाल खाओगी, ये खाओगी तो बच्चे को परेशानी होगी, वो खाओगी तो बच्चे को परेशानी होगी। तो ये प्लीज़ अगर हमें लग रहा है कि हमें अपने बच्चे को अच्छा पोषण देना है, उसके लिए हमें माँ को अच्छा पोषण देना है। माँ को घी, हरीरा, सारी सब्जियाँ, सारे फल सब खिलाइए। एक तो वैसे ही उसकी डिलीवरी के कारण उसकी एनर्जी लो हो गई है, उसने अपनी सारी ताकत उसमें लगा दी डिलीवरी करने में, या फिर अगर सिजेरियन भी हुआ है तो उसमें भी इक्वली पेशेंट का ब्लड लॉस हुआ और एनर्जी लॉस हुआ है, और उसके बाद आपने उसे कुछ खाने के लिए नहीं दिया, और उसके बाद जो सासें हैं वो ये कहती हैं दूध नहीं आ रहा, बोतल ही लगा दो। तो जब आप अच्छा दे ही नहीं रहे हो तो कहाँ से दूध बनेगा, ठीक है। अच्छा माँ को दूध पिलाइए, सब अच्छी डाइट दीजिए ताकि जो है बच्चे को भी अच्छी न्यूट्रिशन मिल पाए। अब प्रॉब्लम हिंदुस्तान में कहाँ पे है?
जी।
दूध पिलाना, बच्चा पैदा हुआ, आइडियली गाइडलाइंस हैं कि जन्म पे नॉर्मल डिलीवरी होते ही तुरंत माँ को बच्चे को माँ से अटैच कर दो और दूध पिलाना शुरू कर दो, और सिजेरियन के भी तुरंत बाद।
जी।
अब प्रॉब्लम क्या है हिंदुस्तान में, अभी तो बुआ आएगी, वो शगुन करेगी, उसके बाद तक बच्चा दूध नहीं पिएगा तब तक, ठीक है।
जी। जी।
पहले तो बुआ का आने का इंतजार, दूसरी चीज जितने भी घर के पुरुष हैं, ससुर, ताऊ, चाचू, वो सब महिला के पास बैठे हुए हैं और हम सोच रहे हैं कि दूध पिलाए। मतलब आप कैसे, एक सोसाइटी है हमारी जहाँ पे हमने हर चीज़ को कर्टन करके रखा हुआ है, वहाँ पे इतने पुरुष बैठे हुए हैं, महिला को खुद ही सहज नहीं लगेगा दूध पिलाना ना। तीसरी चीज़, जब थोड़ा सा दूध नहीं आया कुछ, क्योंकि हमने खाने को तो दिया नहीं है, सिर्फ मूंग की दाल दे रहे हैं, और हम सोच रहे हैं कि अब सास को क्या होता है कि बच्चा तुम्हारा इसका पेट नहीं भर रहा है तो इसे बोतल दे दो तुम। क्या होता है कि जो माँ का दूध है वो पचे हुए खाने से बना है, वो बच्चे ने पिया और 15-20 मिनट में ही डाइजेस्ट करके सुसु कर लिया। अब बच्चा कह रहा है मुझे और दूध दो, ये नहीं कि उसका पेट नहीं भरा था, इसका मतलब वो ईजिली डाइजेस्ट हो गया। तो आपको लग रहा है कि भाई उसका पेट नहीं भरा है। जो बॉटल फीड है वो आर्टिफिशियल फार्मूला है, उसे डाइजेस्ट करने में बच्चे को 2-3 घंटे लगते हैं। तो आपको क्या लगता है कि उसका पेट भरा हुआ है? नहीं, उसको पच नहीं रहा है, उसे पचाने में टाइम लग रहा है, इसलिए वो 3 घंटे तक चुप है। ऐसा नहीं है कि उसका पेट उसी से भरा है, पेट उसका माँ के दूध से भरा है। अगर उसने बच्चे ने माँ का दूध पी के सुसु कर लिया है तो इसका मतलब ये है कि बच्चे का पेट भरा हुआ था। तो माँ को अच्छा खाना खिलाइए। माएँ ब्रेस्ट फीड करती हैं अपने बच्चों को, वो बार बार बच्चे को फीड कराना पड़ता है क्योंकि डाइजेस्टेड फूड से बना है, वो जल्दी पचा लेता और मांगता है। तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि भाई वो माँ का दूध सफिशिएंट नहीं आ रहा है, माँ का दूध सफिशिएंट है, बस फ्रीक्वेंट उसको ब्रेस्ट फीडिंग की ज़रूरत है।
गलत तरीके से ब्रेस्ट फीडिंग कराना, ये भी Breast Cancer का कारण हो सकता है।
किसी भी तरीके से ब्रेस्ट फीड कराओ, वो हमेशा Breast Cancer से आपको बचाएगा। ब्रेस्ट फीडिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है आपका Breast Cancer का रेट कम करने में।
अच्छा, ऐसे कुछ फूड आइटम्स जिन्हें प्रेगनेंसी के दौरान कंज्यूम करने से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है।
अगर तो आपकी जेब अलाउ करती है तो सबसे अच्छा फ्रूट ब्लूबेरी है, वो लीजिए। अगर थोड़ा सा कम अलाउ करती है तो आप टमाटर, अखरोट और सिट्रिक फ्रूट जैसे कि माल्टा वगैरह, अंगूर टाइप, ये सब चीज़ें ले सकते हैं। ये आपकी प्रेगनेंसी, क्योंकि ये सब एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, ये सब प्रेगनेंसी में हेल्प करते हैं। अगर आपकी जेब बिल्कुल भी अलाउ नहीं करती तो आपको चावल, आलू, समोसे, पकौड़े, मोमो, बर्गर ये कुछ नहीं खाना है, क्योंकि पहले आपकी जेब अलाउ नहीं कर रही है, ऊपर से ये सब चीज़ें खा के आपकी हेल्थ और ख़राब होगी, उससे बच्चा होने में और प्रॉब्लम्स होंगी। तो ये सब चीज़ें अवॉइड करनी है।
एक और बात है जो मुझे तो मिथ लगती है, लेकिन असलियत आप बताएंगी कि अगर कोई महिला प्रेग्नेंट है और उसको गोरा चिट्टा बच्चा चाहिए तो उसकी सासू माँ उसको बताती है कि ज़्यादा से ज़्यादा संतरे खा, ज़्यादा से ज़्यादा अंडे खा और ज़्यादा से ज़्यादा वाइट फूड आइटम्स को कंज्यूम कर, तो तेरा बच्चा जो है गोरा चिट्टा पैदा होगा। ऐसा होता है कुछ?
<laughs> हिमांशु, ये हमारा, हम हिंदुस्तान में रहते हैं, ये पार्ट एंड पार्सल है। ये तो मतलब आप सोचो कि हम डॉक्टर हैं, लोग हमें भी सलाह दे जाते हैं, अरे आपको नहीं पता ऐसा होता है। <laughs> सो बेसिकली ये ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो बच्चे का रंग है, हाइट, वेट, सब जो चीज़ें हैं जो जेनेटिकली इंक्लाइंड हैं। अगर माँ बाप गोरे हैं तो बच्चा गोरा ही होना है, अगर माँ बाप का रंग सांवला है तो बच्चे का रंग वैसा जाएगा। और हमारे एक बॉडी में मेलानिन टायरोसिन एक साइकिल है जो हमारे कलर के पिगमेंट को डिसाइड करता है। सो वो उस पर डिपेंड करता है। केसर का दूध पिलाना चाहते हैं तो पिला दो, माँ की थोड़ी हेल्थ इंप्रूव होगी और कुछ नहीं है। तो हम कहते हैं जो आप करना चाहते हो कर लो, हम उसके लिए मना नहीं करते, पर इससे इसका कोई रिलेशन नहीं है।
नॉर्मल डिलीवरी वर्सेस ऑपरेशन वाली डिलीवरी।
एक्चुअली पहले हमें पता होना चाहिए कि सिजेरियन किन कारण हो रहे हैं। सिजेरियन के कारण माँ में कोई परेशानी, जैसे माँ का बीपी बढ़ रहा है, माँ आपको दौरे आ रहे हैं, बच्चे में कोई कमी, बच्चा उल्टा, बच्चे की धड़कन कम, या फिर खरियाई नीचे होना या खरियाई फट जाना, ये तो मेन कारण है जिसमें सिजेरियन होना होता है। या फिर अगर आपका पहला बच्चा सिजेरियन से है, ज़्यादा गैप नहीं है, तो आपको सिजेरियन से बच्चा करना है। अब प्रॉब्लम ये है कि अल्ट्रासाउंड वाले डॉक्टर साहब ने लिख दिया कि बच्चे के गले में नाल है, बच्चा थोड़ा कमज़ोर है और बच्चा जो है उसमें आसपास थोड़ा पानी कम है, थोड़ा, ठीक है। अब जो घर पे हमने रिश्तेदारों को खोल के दिखाया अल्ट्रासाउंड, रिश्ता हाय गले में नाल है, ऑपरेशन करा लो, ऑपरेशन करा लो।
जी
भैया वो डॉक्टर साहब ने, अल्ट्रासाउंड वाले ने इसलिए लिखा है कि जो आप Gynecologist को दिखा सको और वो ध्यान से नॉर्मल डिलीवरी के टाइम मॉनिटरिंग क्लोजली कर ले। जब भी मरीज हमारे पास आता है नॉर्मल डिलीवरी के लिए, उसके पेट पे एक मशीन लग जाती है जो हमें बच्चे की धड़कन बताती रहती है। तो ज़रूरी नहीं है कि हर गले में नाल वाला बच्चा ऑपरेशन में जाएगा, हर कमज़ोर बच्चा ऑपरेशन में जाएगा। ये प्लीज़, ये पेशेंट के द्वारा ज़्यादा इम्पोज किया जाता है डॉक्टर पे कि भैया हमारे बच्चे के गले में नाल है, हमें रिस्क नहीं चाहिए, जच्चा बच्चा सही चाहिए। आपको किसने बोल दिया कि अगर नॉर्मल होगा तो जच्चा बच्चा सही नहीं होगा? इतने सालों से महिलाएं नॉर्मल बच्चे ही तो करती आ रही हैं, उनके बच्चों के गलों में भी नाल थे, उनके बच्चे भी कई बार कमज़ोर होते थे।
जी।
तो ये नहीं है, 1% भी नहीं है कि भाई अगर बच्चे के गले में नाल है, बच्चा कमज़ोर है या फिर उसका पानी बच्चे के आसपास थोड़ा कम है तो आपको सिजेरियन ही कराना है। और हमारे केस में तो यह है कि सहोता हॉस्पिटल में हमने नॉर्मल डिलीवरी और सिजेरियन का रेट ऑलमोस्ट एक बराबर रखा है, ताकि मरीज को कभी भी ये ना लगे कि ये पैसे के चक्कर में डॉक्टर ने ऑपरेशन कर दिया है। हम
ये सवाल मैं आपसे पूछने वाला था, आपने इस सवाल को ही ख़त्म कर दिया, क्योंकि अधिकतर लोग तो यही कहते हैं कि या तो डॉक्टर अपनी मेहनत बचाने के लिए ऑपरेशन कर देते हैं जल्दी जल्दी, या फिर वो थोड़ा ज़्यादा पैसा बनाने के लिए कर देते हैं।
हाँ, वही मैं कह रही हूँ। आजकल मैं हर किसी को इवन डॉक्टर्स को, पेशेंट्स को ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आप चाहते हो कि फ्यूचर्स में सिजेरियन के चांस कम हो तो पहला बच्चा या जो भी आपका बच्चा है उसको पहली बार ही ऑपरेशन से बचाएं। जब आपने एक बार ऑपरेशन करा लिया तो अगली बार ऑपरेशन का चांस काफ़ी बढ़ जाएगा। सो प्राइमरी सिजेरियन को अवॉइड करो अगर आपको आगे चाहते हो कि सिजेरियंस ना हो, क्योंकि हमारे हॉस्पिटल में, हमारे यहाँ पे जितने भी ऑपरेशन से बच्चे होते हैं उनमें से 95% ऐसे हैं जिनका पहले ऑपरेशन हो रखा होता है, तो उनको हम सिजेरियन से करते हैं। पर जो प्राइमरी पेशेंट आते हैं जिनका पहला बच्चा है उनमें हमारी 99% चांस यही होता है कि हमारी यही कोशिश रहती है कि इसका नॉर्मल हो ताकि इसका आगे भी नॉर्मल का चांस रहे। उसके लिए 9वें महीने में हम बहुत सारी दवाइयाँ, एक्सरसाइजेज ये सब शुरू करते हैं अपने पेशेंट्स के लिए ताकि उसका नॉर्मल के चांस बढ़ जाए। सो प्लीज़ मैं बार बार आपके टीवी के माध्यम से यही कहना चाहती हूँ, cord around neck not a indication. इसको ऑपरेशन के लिए खुद मरीज़ को मत लेके जाओ इसके लिए कि मेरे बच्चे के गले में नाल है। दूसरी चीज़, पेशेंस बहुत कम है हिमांशु। मतलब हम कह रहे होते हैं कि सब ठीक है, नॉर्मल हो जाएगा, मरीज के रिश्तेदारों को लगता है अरे हम तो 6 घंटे से आए हुए हैं, अभी तक बच्चा नहीं हुआ है। पहले ही दर्द में आप हॉस्पिटल आ गए। नॉर्मल जो फिजियोलॉजिकल प्रोसेस है नॉर्मल डिलीवरी का, उसमें 24 घंटे से 48 घंटे तक लग सकते हैं। आप पहले ही दर्द में हॉस्पिटल आ गए और आप चाह रहे हो कि 6 घंटे में बच्चा हो जाए, कैसे होगा? तो आप जब बार बार जाके डॉक्टर को पूछ रहे हो तो डॉक्टर क्या सोचेगी कि अरे ये इतना एंक्शियस हो रहे हैं, कोई परेशानी ना हो जाए तो ऑपरेशन कर दो। तो आपको पेशेंस रखना है, आपके बच्चे के धड़कन के लिए डॉक्टर उनका चेकअप कर रहे हैं, कंटिन्यू मॉनिटरिंग चलती है। अगर 12 घंटे मरीज लेबर में है तो 12 घंटे पेशेंट के पेट पे मशीन लगी रहती है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि उसे इग्नोर कर दिया जाता है कि कोई बात नहीं, दर्दों में रहो, ठीक है। सो पेशेंस बहुत ज़रूरी है पेशेंट के लेवल पे भी कि कोई बात नहीं, धैर्य रखे, नॉर्मल हो जाएगा।
बेबी बर्थ के बाद एक्चुअल में एक महिला को कितने टाइम की बेड रेस्ट की आवश्यकता पड़ती है? क्योंकि कुछ लोगों को मैं देखता हूँ वो एक एक दो दो महीने तक बेड रेस्ट करती रहती हैं। कुछ को मैंने देखा है कि उन्होंने कल डिलीवरी कराई, उसके 4 दिन बाद उन्होंने अपना वापस से काम काज में वो लौट गई।
जैसे हिमांशु, प्रेगनेंसी एक बीमारी नहीं है, ऐसे ही डिलीवरी एक नेचुरल प्रोसेस है, ठीक है।
नहीं है।
उसमें बेड रेस्ट, क्योंकि माँ थकी हुई है, पूरा रात उसने दर्दें सही हैं, तो मैं मान सकती हूँ कि उसे 5-6 घंटे के लिए सोने के लिए दे दो, बस उतना ही बेड रेस्ट चाहिए। और सिजेरियन के लिए क्योंकि उसके कमर में इंजेक्शन लगा तो वो चल नहीं पाएगी, तो उसके लिए 5-6 घंटे, बस इतना ही रेस्ट ज़रूरी है। एक्स्ट्रा और एडेड कोई रेस्ट की ज़रूरत नहीं होती है। हमारे ही कुछ पेशेंट होते हैं जिनको फैमिली सपोर्ट जैसे नहीं है। मैंने खुद देखा है कि सिजेरियन के सेकंड डे वो अपना बच्चे का सारा काम खुद कर रहे होते हैं चल फिर के।
और ऐसे ही नॉर्मल डिलीवरी वाले सेम डे ही वो अपने बच्चे का सब देख रहे होते हैं। सो इसके लिए कोई पर्टिकुलर रेस्ट पीरियड की ज़रूरत नहीं है। डेफिनेटली फैमिली की सपोर्ट की ज़रूरत होती है, क्योंकि आपको नींद भी पूरी करनी है, बच्चे को भी सारी रात देखना है, तो बीच बीच में शिफ्ट्स में आप फैमिली के साथ शिफ्ट करके आप अपना वो कर सकते हैं, पर इसके लिए लंबी बेड रेस्ट की ज़रूरत नहीं है।
आपने वाइट डिस्चार्ज के बारे में बात की थी। वाइट डिस्चार्ज को लेकर के कुछ महिलाओं का ये कहना है कि वाइट डिस्चार्ज अगर हो रहा है तो हमारी हड्डियां घिस रही हैं उस रूप में, ऐसा भी कुछ एक वहम है लोगों
ये बहुत बड़ा वहम है, क्योंकि पेशेंट हमारे पास आते हैं, मैडम हमारी हड्डी चूर होके आगे से निकल रहा है पानी। दो तीन चीज़ें वाइट डिस्चार्ज के बारे में मैं आपको आज बता रही हूँ। अगर आपका महिलाओं को वाइट डिस्चार्ज हो रहा है, वो दूध के रंग का है, उसमें खुजली हो रही है, उसमें बदबू आ रही है, तो ये फंगल इन्फेक्शन है, आपको डॉक्टर के पास जाके इसकी दवाई लेनी है। अगर वो हरे रंग का है, उसमें से कोई बांस आ रही है मछली जैसी, तो आपको डॉक्टर को दिखाना है। अगर वो ट्रांसपेरेंट है, बिल्कुल पानी की तरह, उसमें कोई बदबू नहीं है, उसमें कोई खुजली नहीं है, तो वो नॉर्मल फिजियोलॉजिकल डिस्चार्ज है, उसको ठीक करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कई लोगों को ज़्यादा पसीना आता है, ऐसे ही कई लोगों के जो वजाइनल ग्लैंड्स है वो ज़्यादा वाइट डिस्चार्ज प्रोड्यूस करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि वो जो है वाइट डिस्चार्ज, उसे ठीक करने की ज़रूरत नहीं है, वो आपकी बॉडी ज़्यादा डिस्चार्ज प्रोड्यूस कर रही है, पर वो हार्मफुल नहीं है आपके लिए। इनफैक्ट जो हार्मफुल चीज़ है वो तो ये है कि वजाइना ड्राई हो जाना, उससे आपको बहुत सारी बीमारियां लग जाएंगी। ड्राइनेस अपने आप में ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है then wet vagina.
बात और मैंने बहुत लोगों से सुनी है, आपने भी अक्सर सुनी होगी कि कुछ महिलाएं, कुछ तो शादी के बाद बहुत ज़्यादा मोटी हो जाती हैं, फैटी हो जाती हैं, और कुछ बहुत ज़्यादा पतली हो जाती हैं। इसको लेकर के भी तरह तरह की बातें चलती हैं कि अरे यार शादी के बाद ये मोटी हो गई, ये कारण हो सकते हैं, शादी के बाद ये पतली हो गई, ये कारण हो सकते हैं। तो इसका भी कोई साइंटिफिक कारण है कि शादी के बाद ही मोटा या पतला हो जाना?
नहीं, एक्चुअली क्योंकि शादी एक एज रिलेटेड चीज़ है, आपने 18-20 साल में शादी कर ली, अब आपको बुढ़ापा तो शादी के बाद ही आना है। सो उस चीज़ के कारण क्या होता है कि विद इंक्रीजिंग एज आप जैसे मैं मतलब ऐसा इसका कोई साइंटिफिक रीज़न नहीं है, पर डेफिनेटली मैं महिलाओं को कहना चाहती हूँ कि जैसे आप शादी से पहले अपने लिए टाइम निकालती थी, शादी के बाद भी अपने लिए टाइम निकालें, अपनी डाइट का वैसे ही ध्यान रखें, थोड़ा एक्सरसाइज की तरफ ध्यान दें और ख़ुद को मेंटेन करके रखें। ऐसा नहीं है, ऐसा कोई भी रीज़न नहीं है। मैंने नॉर्मल डिलीवरी वाले लोग बहुत मोटे देखे हैं और सिजेरियन वाले पतले भी देखे हैं। ऐसा भी नहीं है कि ऑपरेशन हुआ और आप मोटे हो जाओगे और नॉर्मल हुआ और आप पतले रहोगे, ऐसा नहीं है। So it is all your diet and your lifestyle which matters, क्योंकि विद इंक्रीजिंग एज आपका बॉडी का जो मेटाबॉलिज्म है वो कम हो रहा है। खा तो आप उसी तरीके से रहे हो, अब तो आपको लग रहा है आपके बच्चे हो गए और खा लेती हूँ, बच्चों का जो बचा हुआ वो भी आप डस्टबिन हो वो भी खा लेती हो, तो पर पचाओगे कैसे?
ठीक है ना। उसको पचाने के लिए हमें फिजिकल एक्टिविटी वैसी चाहिए और वैसी का वैसे ही हमारा खान पान भी चाहिए।
अच्छा, किसी महिला के लिए फर्स्ट टाइम प्रेगनेंसी के लिए जो परफेक्ट एज होती है, ऐसा कोई परफेक्ट एज बार कह सकते हैं कि इतने साल से इतने साल तक के बीच अगर महिला फर्स्ट टाइम प्रेग्नेंट होती है तो बहुत ज़्यादा बेहतर है?
देखिए, आइडली अगर हम सोचें कि अगर आपकी शादी टाइम से हो गई है तो 23 से 28 साल is the best age, क्योंकि उस टाइम आपको कॉम्प्लिकेशंस के चांस थोड़ा कम रहेंगे। क्योंकि विद इंक्रीजिंग एज जैसे मैंने बताया सब तरह की कॉम्प्लिकेशंस हेल्थ रिलेटेड भी बढ़ती रहती हैं। आपके जो एग्स हैं वो भी कम हो जाते हैं विद इंक्रीजिंग एज, ठीक है। आपकी बॉडी में थोड़ा ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस बढ़ जाता है, बीपी शुगर की दिक्कत भी आगे आके बढ़ के होने के चांस रहते हैं। सो ऐसे में 23 से 28 is the best age to conceive.
अच्छा, एग फ्रीजिंग के बारे में भी मैंने बहुत सारी चीज़ें सुनी है, लेकिन सुनता मैं बहुत हूँ, समझ बहुत कम पाता हूँ। तो मैं चाहता हूँ कि आप मुझे प्रॉपरली इसके बारे में समझाएं कि क्या है ये एग फ्रीजिंग और क्यों ज़रूरी है।
एक्चुअली क्योंकि अब हमारा लाइफस्टाइल चेंज हो रहा है। पहले हमारे जो माएँ और दादियाँ थी उनकी शादी हो जाती थी 20-22 साल में, बच्चे भी हो गए, चलो जी ख़त्म कहानी, ठीक है।
हाँ जी।
अब तो 28 साल का बच्चा तो अभी कॉलेज फिनिश कर रहा है, तो उसमें जब जब आप इंक्रीजिंग एज में जा रहे हो और आप शादी नहीं कर रहे हो तो आपके एग का रिजर्व जो है वो कम होने लगता है।
हम्म हम्म
अगर आपने शादी लेट करी है या फिर आपने शादी तो कर ली है पर कुछ कारणों के कारण अभी चाह रहे हो कि आप प्रेगनेंसी 5-7 साल ना करो, अपना करियर बनाना है, ये करना है, ऐसे पेशेंट्स के लिए एग और स्पर्म फ्रीजिंग टेक्निक्स होती हैं।
हम्म
आपकी ओवरी से एग पिक करके उन्हें सेव कर लिया जाता है फॉर फ्यूचर, कि अगर आप सोचो कि मुझे 40 साल के बाद बच्चे करने हैं, पूरा सेटल होके, तो एटलीस्ट आपके पास वो ऑप्शन रहे, वरना विद इंक्रीजिंग एज आपके एग्स कम हो जाएंगे, जब आप सोचोगे तब तक हो सकता है आप कंसीव ही ना कर पाओ।
हम्म जी। हम्म
तो उन सब महिलाओं और पुरुषों के लिए एग फ्रीजिंग और स्पर्म फ्रीजिंग टेक्निक्स हैं, जो बच्चा जहाँ तो लेट चाह रहे हैं, शादी लेट चाह रहे हैं, या किन्हीं कारणों के कारण, जैसे किसी को कैंसर हो गया, उसको रेडिएशन थेरेपी टाइप लगना है, उससे क्योंकि जब रेडिएशन लगेगा तो एग्स ख़त्म हो जाने हैं, तो उससे पहले आप सेव करा लेते हो अपने एग्स ताकि इन थेरेपीज़ के कारण उन पर असर ना रहे।
अच्छा, एग फ्रीजिंग में कितना खर्चा आ जाता है बेसिकली?
ऑन एन एवरेज आप मान के चलें, अगर आप एग फ्रीजिंग वगैरह के टेक्निक में जाते हैं तो it will charge around 40 से 50,000,
Sperm freezing
almost same. हाँ, वो ईयर पे डिपेंड करता है आप कितने सालों तक कराना चाह रहे हैं फ्रीज।
सेम रहता है लगभग। अच्छा, यूरिनल इन्फेक्शंस के केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं, इनको हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं इनसे अपने आप को और किस टाइप से?
इसमें भी आज मैं आपका बहुत बड़ा मिथ ब्रेक कर दूंगी।
जी।
हमारे बहुत कॉमन है, हमारे पास पेशेंट आते हैं, वो कहते हैं जी हमने पब्लिक टॉयलेट यूज़ कर लिया था तो हमें यूरिन इन्फेक्शन हो गया।
बहुत हो सकता
भैया समझो एक चीज़ को कि जो यूरिन का इन्फेक्शन है वो बैक्टीरिया के कारण हो रहा है, पब्लिक टॉयलेट के कारण नहीं हो रहा है।
है।
तो उसका कारण क्या रहा होगा कि आपको यूरिन इन्फेक्शन हुआ? सपोज आप हाईवे पे जा रहे हो, जैसे हम जा रहे हो, ठीक है, तो आपने कहीं देखी पब्लिक टॉयलेट, आपको लगा ये गंदी है, मुझे यहाँ नहीं जाना, आप थोड़ा और आगे गए, ठीक है, तो आपने इतनी देर यूरिन होल्ड करके रखा है, That is the cause of urine infection. जब आप यूरिन को टाइमली नहीं पास करोगे और उसे होल्ड करते रहोगे तो वो यूरिन इन्फेक्शन का कारण हो सकता है। या आपने ट्रैवलिंग में पानी कम पिया, वो यूरिन इन्फेक्शन का कारण हो सकता है। But public toilet is not a reason of urine infection.
अच्छा, पानी कम पियेंगे उससे भी यूरिन इन्फेक्शन हो सकता
जी जी जी, क्योंकि अगर आप पानी कम पी रहे हो तो यूरिन कम बनेगा, कम बनेगा तो जितना भी यूरिन आपको प्रेशर फील नहीं होगा क्योंकि यूरिन नहीं बन रहा है, तो आपको पेशाब जाने जैसा नहीं लगेगा।
है? बिल्कुल।
तो जो यूरिन है वो ब्लैडर में बहुत देर तक पड़ा रहेगा, तो वहाँ पे बैक्टीरिया ग्रो करके यूरिन इन्फेक्शन हो सकता है। सो इसलिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब भी आपको यूरिन इन्फेक्शन हो, घर पे अल्कासोल पी के मत आओ, ठीक है, घर पे एंटीबायोटिक खा के मत आओ, डॉक्टर के पास आओ, कल्चर कराओ। अगर आपको बार बार यूरिन इन्फेक्शन हो रहा है, उससे पता चलेगा कि कौन सा ऑर्गेनिज्म है जिससे आपको इन्फेक्शन हो रहा है और उस पर कौन सी दवाई असर करेगी, ताकि आपको सटीक वो दवाई मिल पाए और आप उससे निजात पा पाओ।
आजकल बहुत सारी लड़कियों को मैंने देखा है कि उनके फेस पर फेशियल हेयर्स आ जाते हैं या मूछें आ जाती हैं, दाढ़ी टाइप आ जाती है, मतलब प्रॉपर नहीं आती लेकिन थोड़े बहुत जो फेस पे बाल आ जाते हैं वो बहुत ज़्यादा अनोइंग लगने लगते हैं और बहुत ज़्यादा लड़कियां परेशान होती हैं। कुछ को मैंने रेजर यूज़ करते हुए देखा है, कुछ वैक्सिंग this that, बहुत सारे पैंतरे अपनाने लग जाती हैं लड़कियां, कुछ लेज़र थेरेपीज़। तो ये फेशियल हेयर्स आखिर क्यों आ जाते हैं लड़कियों के फेस पे और क्या ऐसा किया जाए कि ये आए ना?
एक चीज़ हमें समझनी है, एक होते हैं हमारे बेबी हेयर जिन्हें हमें कहते हैं, वो नॉर्मल है। अननेसेसरली इस चीज़ में नहीं जाना है कि भाई फेस पे एक भी बाल नहीं दिखना चाहिए। ये नेचर ने हमें किसी प्रोटेक्शन के लिए ही दिए हैं।
बिल्कुल।
जो बेबी हेयर्स हैं आपको उसके लिए कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको थिक मोटे काले बाल आ रहे हैं, इसका मतलब ये है कि अंदर आपकी बॉडी के अंदर कोई ना कोई परेशानी है। ये क्यों आते हैं? क्योंकि आपकी बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बढ़ जाता है। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन 2-3 कंडीशंस में बढ़ता है, जैसे PCOS हो गया, या फिर मान लीजिए कि आपको कंजेनिटल एड्रीनल हाइपरप्लेसिया, जिसमें ऐसी कंडीशन जिसमें मेल वाले हार्मोन ज़्यादा बढ़ रहे हैं, उस कंडीशंस में आपको ज़्यादा बाल आने शुरू हो गए। अब प्रॉब्लम क्या होता है, लड़कियों ने वैक्सिंग करा ली, लेज़र करा लिया और फिर से बाल आने लग गए, क्योंकि आपने अंदर से कंडीशन को तो ट्रीट ही नहीं किया ना।
जी नहीं।
ये तो बार बार हार्मोन बढ़ता रहना है और बार बार बाल आते रहने हैं। सो इसको ब्रेक करने का एक ही तरीका है कि पहले आप अपनी जो अंडरलाइंग कंडीशन है जिसके कारण आपकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन बढ़ रहा है या हार्मोनल डिसबैलेंस हो रहा, उसे ट्रीट करो और उसके बाद ही किसी थेरेपी के लिए जाओ, क्योंकि ये परमानेंट सोल्यूशन नहीं हो सकता है अगर आपको अंदर कोई बेसिक प्रॉब्लम है सिस्टम में।
अच्छा, एक लास्ट सवाल है मेरा, हालांकि ये अचानक से दिमाग में आया कि कुछ लड़कियों को मैंने देखा है, सुना है कि वो प्रेगनेंसी से बचने के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप की पिल्स यूज़ करती हैं। तो ये पिल्स वाला जो सिस्टम है, ये क्या इसको वर्थ it कह सकते हैं या फिर ये सेफ़ है?
तो इसमें थोड़ा सा मेरा ये टेक रहेगा कि Unwanted Pregnancy से तो अच्छा है कि अगर आप कंसीव करके फिर दवाइयाँ उसे अबॉर्ट करने के लिए खा रहे हो, उससे तो बेटर है कि अगर आप पिल्स ले लो। पर सबसे बेटर अगर आप प्रेगनेंसी को अवॉइड करना चाहते हो तो पिल्स से भी बेटर थोड़ा जैसे बैरियर मेथड, कॉन्डम वगैरह अगर आपका पार्टनर यूज़ कर ले वो ज़्यादा बेटर है then pills. पर definitely pills are better than unwanted pregnancy की अबॉर्शन वाली दवाइयों से, क्योंकि जब आप अबॉर्शन की, अब प्रॉब्लम क्या है हमारी यंग एज में, हमारे पास 17-18 इयर्स ओल्ड गर्ल आती है जिन्होंने पीरियड मिस हो गए, बॉयफ्रेंड ने दवाई दी, खा के आ गई, ये भी नहीं चेक किया कि वो बच्चा यूट्रस में था कि नहीं, कहीं नले में फंसा हुआ तो नहीं था, फिर एकदम बिल्कुल शॉक में इतनी ब्लीडिंग के साथ आती हैं। तो ऐसी कंडीशन से तो बेटर है कि आपने वो कॉन्ट्रासेप्टिव पिल ले लिया होता तो आपको प्रेगनेंसी रुकता ही नहीं। बेटर तो यही होता है कि आप ऐसी लाइफस्टाइल में ही मत घुसो कि जहां आपको ये सब चीज़ें फेस करनी पड़े। पर अगर आप सेक्सुअली एक्टिव हो तो आपको थोड़ा सा प्रेगनेंसी से बचने के लिए अगर ऐसी मेडिसिन खा रहे हो वो फिर भी बेटर है then abortion वाली मेडिसिन खाने से।
जी चलिए, बहुत धन्यवाद। तो साथियों, ये इंटरव्यू जो था ये ख़ास तौर पर था लड़कियों के लिए, महिलाओं के लिए, और मुझे लगता है कि जितने सवाल भी मैं पूछ सकता था अपनी सूझबूझ के आधार पर मैंने सारे सवाल पूछ दिए हैं और सभी सवालों के सटीक जवाब भी मुझे डॉक्टर नवप्रीत ने दे दिए हैं। फिलहाल ये इंटरव्यू आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिख करके आप बता सकते हैं। धन्यवाद।